rocket boys season 2 आ चुका है Sony Liv पर, तो चलो उसके बारे में थोड़ी बात कर लेते हैं। सेकंड सीजन में हमें लेकर जाते हैं उस टाइम पर जब दो फिजिसिस्ट Dr. Homi Bhabha और विक्रम साराभाई ने इंडिया को ट्रांसफॉर्म किया था न्यूक्लियर पावर में, जब हमें वॉर थ्रेट्स मिल रहे थे। यहाँ पर हमें आउटकम पता है कि न्यूक्लियर टेस्ट होगा, पर उस न्यूक्लियर टेस्ट में कौन-कौन शामिल होगा वो देखने लायक है। यहाँ पर न्यूक्लियर टेस्ट के ऑपरेशन को नाम दिया गया है ऑपरेशन स्माइलिंग बुद्धा। यहाँ पर 8 एपिसोड है और हर एक एपिसोड 50 मिनट के अंदर है। यहाँ पर हमें इस बार ये नहीं बताता है कि हमारे साइंटिस्ट ने क्या अचीव किया है, बल्कि ये बताता है कि प्रोफेशनल से पॉलिटिक्स में कैसे इन्वॉल्व हुए और उन्होंने भी कैसे थोड़ा बहुत पॉलिटिक्स खेला। यहाँ पर आपको स्टार्टिंग से ही कहानी इंटरेस्टिंग लगने लगेगी और लास्ट के 2 एपिसोड एकदम धमाकेदार है, जहाँ पर आपको अपनी आंख पलकाने का भी मौका नहीं मिलेगा। यहाँ पर उस टाइम के वीडियोस भी यूज़ किए गए हैं, जिससे कि ये सीरीज़ बिल्कुल रियलिस्टिक लगती है। यहाँ पर साराभाई की मैरिज प्रॉब्लम्स कभी-कभी ये सीरीज़ को स्लो कर देती है। और यहीं पर अगर apj abdul kalam और former Indian prime minister Shri Indira Gandhi को स्क्रीन टाइम देते तो और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगता। यहाँ पर आपको पहला टीवी, सैटेलाइट, टीवी पर आने वाले नए चैनल्स जैसे कि दूरदर्शन और कृषि दर्शन के बारे में भी जानने को मिलेगा। rocket boys का थीम सॉन्ग मुझे थोड़ा बहुत शेरलॉक होम्स के थीम सॉन्ग जैसा लगता है। अगर आपको भी ऐसा लग रहा हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। पूरे सीरीज़ में वल्गर लैंग्वेजेस का इस्तेमाल नहीं किया गया है सिवाय के एपिसोड 7 पर, वो भी 30 सेकंड के लिए। अगर आपको ये सीरीज़ अपने पेरेंट्स को दिखानी है तो ये एपिसोड संभाल कर दिखाना। बाकी एक्टर्स की बात करें तो Jim Sarbh और Ishwak Singh ने काफ़ी अच्छी एक्टिंग की है होमी भाभा और विक्रम साराभाई की। ओवरऑल ये सीरीज़ बहुत ही तगड़ी है और हमारे साइंटिस्ट के लिए ये सीरीज़ स्ट्रीम करना और स्किप बिल्कुल भी मत करना। तो चलो यार, यही था मेरा आज का review rocket boys season 2 के ऊपर। तो क्या आपने ये सीरीज़ देखी है या नहीं, ये मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। तो चलो यार, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।